बड़ा उलटफेर गाइस हो चुका है। जी हाँ लेटेस्ट Voting Trend निकल के सामने आ चुका है। कुछ ही घंटे के अंदर एक घर वाला बाहर होने वाला है, लेकिन जो विनर बनने जा रहा है उसमें भी बड़ा उलटफेर हुआ है। चलिए आपको बड़ी अपडेट बताते हैं और जो कि हमारे पास आई है लेटेस्ट Voting Trend को लेकर कि भैया किसको कितने वोट मिल रहे हैं और कौन कितने नंबर पर चल रहा है। और वैसे thank you so much guys, आप सबने मेरी सुबह की लाइव है वो ज्वाइन की है दस बजे की। अब आप छः बजे की लाइव भी हमारी ज्वाइन करना, जो इंस्टाग्राम पे हम करने वाले हैं। तो आ जाइए, हम सब मिलकर बातचीत करने वाले हैं लाइव वीडियो में ऐड करके। लिंक है कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो जल्दी से आ जाइए। अच्छा गाइस, अब हुआ क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखो गाइस, मैंने आपको सुबह बोला था कि ज़्यादा मार्जिन नहीं है, दोनों है एक और दो नंबर आ, चल रहे हैं, लेकिन अब क्या हुआ उसके बारे में बताता हूँ। लेकिन नंबर छः से शुरू करें कि नंबर छः पे क्या हुआ है। नंबर छः पे भैया बड़ा चेंज हुआ है। जी हाँ, सुबह गाइस मैंने आपको बताया था अरुण महाशेट्टी है जो कि नंबर छः पे चल रहे हैं। वोटिंग लाइन स्टार्ट होते ही जनता उसको भैया उतना वोट नहीं कर रही थी, लेकिन अब पता नहीं मुनव्वर की जनता, पता नहीं किसकी जनता चाहती है विक्की बाहर जाना चाहिए, है ना, और उसको कम वोट मिल रहे हैं, जिसके चलते वो नंबर छः पे आ चुके हैं भाई साहब। और कुछ ही घंटों में वोटिंग लाइन है वो बंद होने वाली है और कुछ ही घंटों में एलिमिनेशन भी होगा। लेकिन यहाँ पर उससे पहले पहले विक्की भैया भाई साहब यहाँ पर नंबर छः पे आ चुके हैं और उसे जनता कम वोट कर रही है। अब नंबर पाँच की बात करें तो नंबर पाँच पर अरुण महाशेट्टी चले गए हैं। जनता ने उसको वोट किए हैं, हैदराबादी लोगों ने उसे वोट किए हैं। अगर आपने किए हैं तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। लेकिन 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 सस्पेंस ये है कि चाहे कितने भी वोट कर लो, चाहे अरुण को कितना भी ऊपर उठा लो, नंबर वन पे भी ले जाओगे, मेकर्स फिर भी उसको टॉप फाइव में नहीं लेके जाएंगे। मैंने सुबह जो आपको फैक्ट बताया था कि मेकर्स चाहते हैं विक्की और अंकिता के बीच में सब कुछ ठीक करके भेजे, यानी कि इनके बीच में रोमांस वाला शो क्रिएट करेंगे, डांसिंग परफॉर्मेंस ये दोनों साथ में करेंगे जिसमें ये दोनों रोमांस करते हुए दिखाई देंगे। तो कुछ ऐसी चीज़ें के लिए इनके लिए क्रिएट की जा रही है, प्लान की जा रही है, तो विक्की को रखेंगे। अब देखते क्या करते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ पर अरुण महाशेट्टी की छुट्टी होने वाली है। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मुझे ऐसा लग रहा है। अब यहाँ पर गाइस मैं आपको बताऊं तो नंबर छः पे विक्की जैन है जिसे सबसे कम मिल रहे हैं। नंबर पाँच पे अरुण महाशेट्टी है। नंबर चार की बात करें तो मनारा चोपड़ा अपनी जगह से खिसकी नहीं है, लेकिन वहीं पर है और जनता उसे सपोर्ट कर रही है। नंबर तीन की बात करें तो अंकिता लोखंडे, जी हाँ, अभी भी नंबर तीन पे है। यहाँ भी थोड़ा सस्पेंस चल रहा है कि मेकर्स अंकिता को ऊपर लेके जाएंगे। देखो मेकर्स के लिए कुछ वोटिंग का तो कुछ है ही नहीं यार, ये तो बस इस बार फॉर्मेलिटी कर रहे हैं कि वोटिंग करो वोटिंग करो, लेकिन जब तुमने अपनी मर्जी से ही कंटेस्टेंट को ऊपर नीचे करना है, एलिमिनेशन करना है, विनर बनाना है, तो फिर क्या मतलब है वोटिंग का। ऐसा दिख रहा है, बाकी देखते हैं ये लोग क्या करते हैं। नंबर दो की और वन की बात करें तो यहाँ पर गाइस बड़ा चेंज आया है। सुबह मैंने आपको बताया था मुनव्वर फारूकी नंबर वन पे थे और उसे सबसे ज़्यादा वोट मिल रहे थे, ज़्यादा मार्जिन नहीं था अभिषेक से, उन्नीस बीस का था। और यही अब भी अभी पूरा दिन वोटिंग हुई है और जिसके चलते अभिषेक कुमार के फैंस ने मुनव्वर से ऊपर कर दिया है। जी हाँ, इसमें भी ज़्यादा मार्जिन नहीं है, इसमें ऐसा नहीं है कि भैया वो 20-30 परसेंट आगे निकल गए, नहीं, इसमें भी एक परसेंट का है, तो 19-20 का ही है। मतलब अगर मुनव्वर को 20 मिल रहे हैं तो अभिषेक को 21 परसेंट मिल रहे हैं, तो बस इतना ही मार्जिन है जो कि वोटिंग लाइन एंड होने तक गड़बड़ा सकता है या फिर ऊपर नीचे हो सकते हैं। तो ऐसा नहीं माना जाएगा कि भैया आगे निकल के पीछे है, बस ये है कि बराबर चल रहे हैं, दोनों टक्कर दे रहे हैं। और यहाँ पर मुनव्वर फारूकी नंबर दो पे है, अभिषेक कुमार नंबर वन पे आ चुके हैं। अब जनता है अभिषेक को नीचे आने देंगी कि नहीं आने देगी वो देखना होगा, लेकिन मुनव्वर के फैंस है, अब वो ऊपर रखते हैं या फिर नीचे ले आते हैं ये भी देखना होगा। वोटिंग लाइन है छः बजे के करीब क्लोज हो जाएगी, जल्दी से वोट कीजिए। और एक और बात बता दूं गाइस, ये विनर वाली वोटिंग नहीं है, ध्यान रखिएगा, ये विनर वाली नहीं है, ये एलिमिनेशन की वोटिंग है, जिससे भैया विनर का भी थोड़ा बहुत आइडिया हो रहा है। लेकिन विनर वाली एक और वोटिंग लाइन ओपन होगी और काफ़ी लोग हैं मुझे फॉरेन कंट्री से मैसेजेस कर रहे हैं, डीएम कर रहे हैं, मैं उनको बता दूं थोड़ा सा वेट कीजिए, मेरे पास जैसे अपडेट आएगी ना कि भैया आप कैसे वोट कर पाओगे, तो मैं आपको अलग से वीडियो बनाकर दिखाऊंगा कि आपने कैसे वोट करना है। अगर नहीं भी कर पाओगे उसके लिए भी मैं आपको वीडियो दूंगा, तो थोड़ा वेट करना है। बाकी आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, वहाँ पर अपडेट मैं आपको देता रहूँगा। चलिए गाइस, क्या बोलोगे, छः बजे तक आपके पास टाइम है, वोट कीजिए। विकी को भेजना चाहते हो अरुण को लिख डालिए कमेंट बॉक्स में, और जल्दी से फॉलो कर लीजिए इंस्टाग्राम पे। आते हैं थोड़ी देर में लाइव।